खबर नागल चौदरी से है, जहाँ विकास के नाम पर सरकारी संपती पर जब्त नगर पालिका में पानी की पाईप लाइन दबाने के नाम पर शहर में एक साल पहले बनी सडक को मोहरा बनाया जा रहा है कुछ दिन पहले ही बनी सड़क को बीचो बीच तोड़ कर पाइप दबाया जा रहा था जिससे सड़क पूरी तरह से ध्वस्त हो रही है लेकि नगर पालिका का या जल स्वास्ते विभाग का कोई भी अधिकारी या करमचारी कोई सुध में नहीं है इस मामले में जब मीडिया ने वाड नमर आठ की महिला पारश्यत से बात की तो इन्होंने क्या कुछ कहा आईए आपको सुनवाते हैं पूरा रोड डैमेज कर दे और जैसे मानलो मेरे को पता लगा भी की रोड में जैसे जैसे भी चल रही है पानी की लाइन के लिए तो मैं वहाँ पे गई तो उन्होंने पूरा रोड डैमिज कर रखा, विद टाइलों के साथ ही उन्होंने पूरा रोड उखाड रखा और सेंटर से ले रख़िया पाईपलाइन तो ऐसे तो नुकसान ही हो रहा है सबसे जादा तो मेरे वाड में तो यह हमारे चेर्मेन से बागते हो चुकी हैं, तो चेर्मेन नी यही काया कि हमारे पास पैसा है, हम रोड फिर से बनवा लें जब चेर्मेन से मीटिंग करेंगे तब पूछेंगे कि पैसा ऐसे बारने के लिए क्या